हाय हेलो नमस्कार और आप सभी का फिर से हार्दिक स्वागत करता हूँ एक और बार Student Farmayish पे। SBI PO Mains examination खत्म हो गया है और मैं एक्चुअली वीडियोस देख रहा था। देखिए uh, क्या है ना, कुछ लोग ऐसे हैं जो इस तरीके से बता रहे हैं कि मैंने रिसर्च किया, मैंने ये किया, फलाना किया, वो किया और उसके बाद मैं आप सभी को Cutoff बता रहा हूँ कि एक्सपेक्टेड 80 से 90 जाएगा। मुझे तो अ, अ, अजीब लगता है सुनने में, लेकिन कुछ ऐसे लोग भी हैं जो एग्जाम सेंटर तक पहुँचते हैं, लोगों से बातें करते हैं और वन टू वन जो है वो क्वेश्चंस पूछते हैं कि प्रैक्टिकली बताइए कि SBI PO में Attempts कितने करने लायक थी, तो उन पे जो है आप रिलाई कर सकते हैं। उसके बाद कुछ लोग ऐसे भी लोग हैं जो डायरेक्ट हमसे बात करते हैं दोस्तों, इसलिए मैं आप सभी को हवा हवाई बातें नहीं करूँगा, प्रैक्टिकल की बातें करूँगा और मैं आप सभी को बताने का कोशिश करूँगा दोस्तों, SBI PO believe it और नॉट, ये एक प्रकार का ऐसा एग्जाम था जो मतलब क्वेश्चंस ढूँढने तो छोड़ो, आप क्वेश्चंस बस mark for review next, mark for review next, mark for review next करते रह जाओगे। रीजनिंग थोड़ी बहुत बनाने लायक थी और वो भी ऐसा नहीं कि 20-25 लोगों ने छुआ है, लोग छुए हैं, 20-25 क्वेश्चंस बनाए हैं, लेकिन ऑन एन एवरेज की बात करें तो 15 क्वेश्चंस लोग बना सकते थे। लोगों ने रीजनिंग पे जो है वो स्कोर उतना किया है। दूसरा यह है कि क्वांट डबल डिजिट तक लोग पहुँच नहीं पाए। डबल डिजिट का मतलब यह है कि 10 अटेम्प्ट हो गया, 12 अटेम्प्ट्स हो गया, 15 अटेम्प्ट्स हो गया, इस तरीके से नहीं हो पाया। क्वांट में ना इतनी डिफिकल्टी लेवल है दोस्तों कि आपको सारे जो किताबें हैं ना उसको अलग करके अरुण शर्मा कैट किताब को ही फॉलो करना पड़ेगा। यानी कैट लेवल के क्वेश्चंस पिछले 2-3 साल से पूछा जा रहा है। आईबीपीएस पीओ से भी कहीं ज्यादा हम एक्सपेक्ट कर रहे थे कि एसबीआई पीओ के क्वेश्चंस आएँगे और वो हुआ भी। तो quant was the most difficult section in the entire exam, ये था दोस्तों। अब देखो कुछ ऐसे भी लोग हैं जो बता रहे हैं कि हाँ इंग्लिश कर सकते थे, 25 26 25 26 इस तरीके से बना सकते थे। मैं आपको बता देता हूँ दोस्तों, इंग्लिश भी डिफिकल्ट था, लेकिन लोग पता नहीं क्वांट की इतनी डिफिकल्टी लेवल थी कि लोग कंपैरिजन में इंग्लिश को भी हल्का समझ रहे हैं। बट एनीवेज आप 20-25 क्वेश्चंस आप कर सकते थे। But again I will tell you in the last of this video कि क्या चीज पे आपको इंपॉर्टेंस रखनी चाहिए थी। करंट अफेयर्स एज यूजुअल लोग ऐसे भी हैं जो Attempts बढ़ाने के लिए कहीं ना कहीं वो चलो भाई इस सेक्शन में तो हम खींच सकते हैं करके उन्होंने उसी में डाल दिया, ठीक है। डेटा बेस्ड क्वेश्चंस बहुत ज्यादा थे और आप लोगों ने तो वीडियोस में देख लिया होगा कि किस प्रकार के क्वेश्चंस पूछे गए थे। तो ओवरऑली बात करें दोस्तों, और जो डिस्क्रिप्टिव है लोगों ने तो बनाया ही बनाया है, ठीक है। Attempts की बात करें, देखिए Attempts और आपकी स्कोर डिफरेंस कैसी आएगी मैं आपको बता देता हूं। सारे क्वेश्चंस के वेटेज तो सेम नहीं होते ना, कोई कोई क्वेश्चन 2 मार्क्स का भी होता है, ठीक है। तो जो मेरे को समझ में आ रहा है, जो मैं, मैं फील करता हूं, हो सकता है कि आप इससे डिफरेंट फील करें। आप कमेंट के सेक्शन आपके लिए खुला है, आप जाओ उसमें बताओ। लेकिन जो मैं फील करता हूं दोस्तों, 60 Attempts अगर किसी का भी है ना, तो वो अच्छे तगड़े रूप में कंपटीशन में अभी भी मौजूद है। लोग 70 भी बनाए हैं, 80 भी बनाए हैं, वो अलग बात है, Those are exceptional attempts जो नब्बे छू लिया है, जो मैंने कई ऐसे वीडियोस में भी देखा जो नब्बे नब्बे बोल रहे हैं, जो कि मेरे को लगता है कि एक्सेप्शनल होगा उतना छूना। बट एनीवे साठ है, बासठ है, तिरसठ है, ये ऐसे अटेम्प्ट है दोस्तों जो आपको कंपटीशन में अभी भी रखता है। तो स्ट्रेट अवे आपको ना बस इंटरव्यू की तैयारी करनी चाहिए और आगे जो भी आपकी एग्जाम्स है उस पर फोकस रहिए और इन सब चीजों में मत जाइए कि मेरे अटेम्प्ट्स कितने रहे, मैं सिलेक्शन लूंगा या नहीं लूंगा। This are the processes, ये आप प्रोसेस पे फोकस्ड रहिए, आउटकम तो आएगा, वो किसी ना किसी रूप में कहीं ना कहीं एग्जामिनेशन में वो आउटकम तो दिखेगा। बट आप पॉजिटिव रहिए, होपफुल रहिए। Student Farmayish पे जो वीडियोस होता है ये फरमाइश है दोस्तों आप लोगों की, तो इसलिए दोस्तों मैं समझता हूँ कि ये जेन्युइन वीडियो मैं समझता हूँ। आप लोग साठ, बासठ, तिरसठ अगर है आपके अटेम्प्ट्स, कहीं ना कहीं आप अभी भी बहुत अच्छे रूप में कंपटीशन में अभी भी मौजूद हैं। हिम्मत मत तोड़िए। और इस तरीके से जो मेरे को लोग बोल रहे थे कि सर नहीं हो पाएगा, ऐसा हो गया, खराब चला गया, सबका खराब गया है, ठीक है। और इस साल थोड़े से वैकेंसीज भी थोड़ा सा कम है, तो देखिए अब मैं यही कहना चाहता हूं कि आप बस अपने प्रोसेस पर फोकस रहिए, that's it, ठीक है। अगर आप कोई एग्जामिनेशन की तैयारी करना चाहते हो, 2023 आ चुका है, अच्छे तरीके से हमको एग्जाम में रहना है और फोकस्ड रहना है, कोई हमको टारगेट दे दे हम उस पर पढ़ाई करें, तो ये बढ़िया रूप से ना आपको Guidely ultimate bundle PDF course आपको दे रहा है, ठीक है। डेली आपको एग्जाम वाइज के टारगेट्स मिलेंगे, day one, day two, day three ऐसे करके टारगेट्स मिलेंगे जो प्रैक्टिकली संभव है करने का। एक दिन में आप कितना बना सकते हो, उससे सारे सेक्शंस वहां पे कवर हो जाते हैं। आपने बनाया, शाम को उसके वीडियो सॉल्यूशंस आपने किया, बस इतना ही करिए आप, थोड़े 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 करके करते रहिए। पचास दिन का टारगेट रहता है। सारे एग्जाम्स की बात करूं तो अल्टीमेट बंडल पीडीएफ कोर्स एक सक्सेस था और मैं आप सबको रेकमेंड भी करूंगा कि आप जाके खरीदो। लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देता हूं। अगर आप खरीदते हो तो मेरा कूपन कोड लगाना मत भूलना, S F Y twelve, S F Y twelve, तो आपको और एक्स्ट्रा बारह परसेंट Off दिख जाएगा। खैर, अगर आप पहली बार इस वीडियो को देख रहे हो तो सब्सक्राइब बिल्कुल कर लीजिएगा। आप अगर अपने अपने दोस्तों को शेयर नहीं किया तो बिल्कुल शेयर कर लीजिएगा। कोई वन टू वन की क्वेश्चन पूछना चाहते हो तो आप मुझे Instagram पे भी पूछ सकते हैं। मैं मुलाकात करता हूं आप सभी से नेक्स्ट वाले वीडियो पे। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, शब्बा खैर। लव you. अपना शेयर का बिल्कुल ध्यान रखिएगा दोस्तों। नमस्कार।